22 जनवरी 2024 को श्री राम जन्मभूमि मंदिर में रामलला की मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा के साथ ही भारत में एक नए युग का सूत्रपात होने जा रहा है। श्री राम जन्मभूमि मंदिर के लिए पाँच शताब्दियों तक चले संघर्ष में साधु संतों सहित हज़ारों लोगों ने अपनी आहुति दी। इनके सबके बीच विश्व हिंदू परिषद के पूर्व अध्यक्ष स्वर्गीय अशोक सिंघल ध्रुव तारे की तरह चमक रहे हैं। 1980 और 90 के दशक में श्री राम जन्मभूमि मंदिर के आंदोलन को जन आंदोलन बनाने का काम अशोक सिंघल ने किया था। दुनिया के महान कार्य इच्छा शक्ति से संपन्न हुए हैं और अशोक सिंघल जी में गजब की इच्छा शक्ति थी। उन्होंने अपनी इच्छा शक्ति को बदौलत श्री राम जन्मभूमि की मुक्ति के सपने को साकार करने के लिए पूरे राष्ट्र को एक सूत्र में पिरो दिया था। विश्व में अशोक सिंघल जी की ख्याति जो है, वह मुख्य रूप से श्री राम जन्मभूमि आंदोलन के सफल संचालन के कारण है। अशोक जी ने करोड़ों हिंदुओं के आस्था के महान प्रतीक श्री राम जन्मभूमि मंदिर के निर्माण के संकल्प की सिद्धि का आह्वान किया। संकल्प को सिद्ध करने के लिए पूरे देश में कई प्रकार की गतिविधियों का आयोजन किया गया। श्री राम जन्मभूमि को प्राप्त करने के लिए 1528 ईस्वी से निरंतर संघर्ष चल रहा था। अंततः हिंदू समाज की विजय हुई। श्री राम जन्मभूमि के लिए देशव्यापी जन जागरण का प्रचंड अभियान 8 अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी को शुरू हुआ। उस दिन दिल्ली के विज्ञान भवन में भारत के अनेक धार्मिक संत एकत्र हुए और प्रथम धर्म संसद का आयोजन हुआ। इसी धर्म संसद में व्यापक जन जागरण का संकल्प लिया गया। पूरे देश में जब राम जानकी रथ यात्रा के माध्यम से जन जागरण अभियान चला, चलाया जा रहा था, अशोक जी ने एक बार बताया कि श्री राम जन्मभूमि मंदिर आंदोलन के दौरान मन में कई प्रकार के प्रश्न उठ रहे थे। तब देवराहा बाबा ने कहा था, एक बार शिलान्यास हो जाने दो, लोगों को यह विश्वास हो जाएगा कि मंदिर कार्य संपन्न होगा। यदि यह नहीं होगा तो लोगों ने आपके ऊपर जो विश्वास किया है, वह विश्वास बिखर जाएगा। देश एक बार पुनः बढ़ जाएगा। सन उन्नीस सौ नवासी में पूज्य देवराहा बाबा की उपस्थिति में शिला पूजन का निर्णय लिया गया। पूरे देश से पौने तीन लाख पूजित शिलाएँ अयोध्या पहुँची। 9 नवंबर उन्नीस सौ नवासी को भावी राम मंदिर का शिलान्यास संपन्न हुआ। उसके बाद से मंदिर निर्माण के आंदोलन में एक दिन भी शिथिलता नहीं आई। अशोक जी के कुशल नेतृत्व में आंदोलन दिनों दिन व्यापक होता गया और देश के हर प्रांत के असंख्य लोगों ने इसमें पूरी श्रद्धा और शक्ति के साथ हिस्सा लिया। 2 नवंबर 1990 को उत्तर प्रदेश के तत्कालीन मुख्यमंत्री मुलायम सिंह यादव ने राम भक्तों पर गोलियाँ चलवा दी। यह नृशंस नरसंहार राम विरोधी तथा मुस्लिम परस्त राजनीति की पराकाष्ठा था।
मुख्यमंत्री ने घोषणा की कि अयोध्या में परिंदा भी पर नहीं मार सकता, लेकिन अशोक जी ने एक अद्भुत योजना बनाई और हज़ारों राम भक्तों के साथ अयोध्या में प्रकट हो गए। उनके व्यक्तित्व में अद्भुत निर्भीकता और संकल्प शक्ति का समावेश था। वे सौगंध राम की खाते हैं, हम मंदिर वहीं बनाएँगे कि उद्घोष का प्रतीक बन गए। आज उसी स्थान पर मंदिर बन रहा और ऐसा भव्य और दिव्य मंदिर बना कि पूरी दुनिया अयोध्या की ओर टकटकी लगाए देख रही है। आज अशोक सिंघल इस मंदिर के स्वप्न को साकार होता देखने के लिए हमारे बीच नहीं है, लेकिन जो भी इस मंदिर को देखेगा, पुण्यात्मा अशोक सिंघल जी की छवि सहज ही उसकी आँखों के सामने साकार हो उठेगी।